दुनिया का बड़े से बड़ा जिम्नास्ट, चाहे जितना परफेक्ट जिम्नास्ट हो, ओलंपिक गोल्ड मेडल विनर हो या कोई भी हो, वो करतब नहीं दिखा सकता जिम्नास्टिक्स में जो पॉलिटिक्स के जिम्नास्टिक्स में Nitish Kumar दिखाते हैं। हमेशा परफेक्ट टेन आउट ऑफ टेन, कभी कोई गलती नहीं होती। और ये काम वो कोई एक दिन से नहीं कर रहे हैं, ये काम वो 2005 से 2005 से लगातार कर रहे हैं, कंसिस्टेंटली कर रहे हैं और सक्सेसफुली कर रहे हैं। 2005 से सरकार किसी की भी बने, गठबंधन कोई भी हो, पार्टियाँ कोई भी शामिल हों, उसमें मुख्यमंत्री सिर्फ और सिर्फ Nitish Kumar बनते हैं। ये फॉर्मूला मुझे नहीं लगता कि इस देश के किसी राजनेता ने सीखा है या किसी राजनेता को पता है कि कैसे सरकार बदलने पर भी सत्ता बनी रहे, कुर्सी मुख्यमंत्री की एक ही व्यक्ति के पास बनी रहे। ये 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 जो गुण है ये Nitish Kumar में निराला है, बिल्कुल अलग है। उन उनको बाकी पॉलिटिशियन से इसी मामले में अलग करता है। लेकिन मैं बात दूसरी कर रहा हूँ आज। देखिए, मैं आपसे बार बार कहता हूँ अलग अलग वीडियोस में जब भी बात करता हूँ दो चीज़ों की, दो विषयों की, एक नैरेटिव की, विमर्श की, और दूसरा परसेप्शन की, धारणा की, कि इनका राजनीति में, सार्वजनिक जीवन में बहुत महत्व होता है। लेकिन ऐसा मैं अपने अनुभव के आधार पर कह सकता हूँ कि 40-42 साल का मेरा जो पत्रकारिता का अनुभव है, उसमें ऐसा नेता मैंने नहीं देखा, ऐसा विमर्श और ऐसा परसेप्शन भी नहीं देखा कि परसेप्शन कुछ और हो और व्यवहार कुछ और हो और फिर भी पॉलिटिकल सर्वाइवल हो, उस पर सवाल ना हो। ये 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 असंभव जो है, इसको संभव करके दिखाया है Nitish Kumar ने। अब आप बिहार की पॉलिटिक्स की बात करें, दो दो ध्रुवों की बात कर लें, एक तरफ Nitish Kumar को रखें, एक तरफ Lalu प्रसाद यादव को, और आप दोनों की ज़रा तुलना करके देखें तो आपको समझ में आएगा कि परसेप्शन और नैरेटिव कितना बड़ा खेल करता है, किस तरह से लोगों की छवि बनाता है, किस तरह से बिगाड़ता है। Lalu प्रसाद यादव की बात करें, चारा घोटाले में सज़ा मिली, जेल काट कर आए। भ्रष्टाचार और Lalu प्रसाद यादव एक दूसरे के पर्यायवाची माने जाते हैं। लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ, व्यक्तिगत भ्रष्टाचार की बात छोड़ दीजिए, Nitish Kumar की किसी सरकार में Lalu प्रसाद यादव की सरकार से कम भ्रष्टाचार नहीं रहा, उससे कम भ्रष्टाचारियों को संरक्षण Nitish Kumar ने नहीं दिया। लेकिन Nitish Kumar की छवि क्या है? ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ और सिद्धांतवादी। परसेप्शन पर आ रहा हूँ, सिद्धांतवादी नेता के रूप में, समाजवादी नेता के रूप में, सामाजिक न्याय के पुरोधा के रूप में। और Lalu प्रसाद यादव की क्या मसखरे की इमेज।
छवि क्या है कि मस्खरापन करते हैं और अपनी केवल जाति के आधार पर वोट बटोर लेते हैं, इसलिए उनकी राजनीति चल रही है। Nitish Kumar क्या है, उनकी जाति का ढाई परसेंट वोट है, फिर भी पॉलिटिकली सरवाइव कर रहे हैं। Lalu प्रसाद यादव सिर्फ एक बार मुख्यमंत्री बने हैं, उनकी पत्नी दो बार बनी है। Nitish Kumar गिनती आप भूल जाएंगे कि कितनी बार वो शपथ ले चुके हैं, सात बार कि नौ बार। ये जो शपथ ली है उन्होंने नौवीं है कि सातवीं है, मैं मेरी गिनती के हिसाब से शायद सातवीं ही है, क्योंकि 2005 में दो बार शपथ ली थी उन्होंने, उसके बाद 2010 में ली, फिर 2013 में ली जब BJP को छोड़कर गए, और उसके बाद फिर 2015 में ली जब गठबंधन की की सरकार की सरकार बनी, फिर 2017 में जब फिर एनडीए के साथ आए, फिर उसके बाद 2020 में जब एनडीए के साथ लड़े और चुनाव चुनाव में एनडीए की जीत हुई और शपथ ली, उसके बाद 2022 में जब एनडीए छोड़कर गठबंधन में गए, उसके बाद 2024 में हमारे ख्याल आठ या नौ हो जाते हैं। तो ये ये गिनती याद रखना भी मुश्किल हो रहा है कि Nitish Kumar ने कितनी बार शपथ ली, हर बार उन्होंने ही शपथ ली। और मज़ा ये देखिए कि बिहार की राजनीति के दो ध्रुव हैं, एक तरफ BJP है, दूसरी तरफ RJD यानी राष्ट्रीय जनता दल Lalu प्रसाद यादव की। दोनों के दोनों पार्टियों ने उनको समर्थन दिया, कभी RJD ने दिया तो कभी BJP ने दिया। और दोनों पार्टियों ने, हालांकि वो आरोप लगाते रहे, हर बार गठबंधन तोड़ने का उन्होंने कारण बताया कि मेरी पार्टी को तोड़ने की कोशिश हो रही है, लेकिन पिछले 19 साल में न तो RJD ने और न ही BJP ने उनकी पार्टी का एक भी सदस्य तोड़ा। उनकी पार्टी से RJD ने कोई विधायक तोड़कर अपनी पार्टी में नहीं लिया, BJP ने कोई पार्टी तोड़कर नहीं लिया। चुनाव के समय एक दो लोग जो इधर उधर जाते हैं उनको छोड़ दीजिए, लेकिन वो आरोप यही लगाते रहे कि मेरी पार्टी के अस्तित्व पे खतरा आ गया था, मुझे मेरी राजनीति और मेरी पार्टी को ख़त्म करना चाहते थे। और इस आरोप लगाने में वो कुछ भी लगा सकते हैं। पिछली बार जब BJP का साथ छोड़कर गए थे तो अपने ही पूर्व अध्यक्ष आरसीपी सिंह, उनके जो सबसे करीबी थे, स्वजातीय थे, उन पर आरोप लगाया कि ये BJP से मिलकर मेरी पार्टी तोड़ना चाहते हैं। और भोलापन इस कदर कि 2017 में जब BJP के साथ गए तो तीन लोगों का नाम लिया कि इन लोगों ने मुझे बहला फुसलाकर BJP के साथ जाने के लिए मजबूर कर दिया। फिर उसके बाद जब महागठबंधन के साथ गए 2022 में तो कहा ललन सिंह और विजेंद्र यादव जो है मुझे उस तरफ ले गए, जैसे Nitish Kumar छोटे से बच्चे हों जो भी उंगली पकड़ के जिधर ले जाए उधर चले जाते हों। Nitish Kumar का हर कदम बड़ा कैलकुलेटेड होता है और उस कैलकुलेशन का आधार एक ही होता है कि मुख्यमंत्री पद किधर जाने पर मिलेगा। उसके अलावा कोई कंसिडरेशन नहीं होता, कोई सिद्धांत, कोई नीति कुछ काम नहीं करती है।
उनको सामाजिक न्याय से कोई लेना देना नहीं है, उन, उनको अति पिछड़ों से कोई लेना देना नहीं है, उनको महादलितों से कोई लेना देना नहीं है, उनको सामाजिक न्याय से कोई लेना देना नहीं है, उनको सिर्फ और सिर्फ मतलब है तो मुख्यमंत्री की कुर्सी से। मुख्यमंत्री की कुर्सी जिधर रहने पर, जिसके साथ रहने पर बची और बनी रहे, उसके साथ Nitish Kumar है। मेरा मानना है भारतीय राजनीति का सबसे विद्रूप चेहरा अगर कोई है तो वो Nitish Kumar है। लेकिन कमाल है कि उनको जो साथ लेते हैं वो वो उनकी प्रशंसा करने से चूकते नहीं हैं। उन Nitish Kumar को अगर किसी ने ठीक से समझा है तो वो Lalu प्रसाद यादव है, जिन्होंने कहा था कि Nitish Kumar के पेट में दांत है। सही बात है, Nitish Kumar के पेट में दांत है, लेकिन Lalu प्रसाद यादव को देखिए, समझने के बावजूद धोखा खाते रहे। 2013 में समर्थन किया, फिर 2015 में गठबंधन में शामिल किया और जिताया और मुख्यमंत्री बनाया, फिर उसके बाद 2022 में साथ लिया और फिर मुख्यमंत्री बनाया। तो तीन बार तो Lalu प्रसाद यादव धोखा खा चुके और उससे ज़्यादा बार BJP खा चुकी है। और ये दोनों पार्टियां ऐसा लगता है कि जैसे तैयार बैठी रहती हैं कि कब Nitish Kumar आएँ और उनको धोखा दें। दोनों को धोखा खाने में मज़ा आता है। आप देखिए, RJD ने भी जब भी Nitish Kumar छोड़कर गए महागठबंधन को या RJD का साथ, कभी Lalu प्रसाद यादव ने उनकी पार्टी तोड़ने की कोशिश नहीं की। ये अफवाहें, ये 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 चर्चाएं जो है Nitish Kumar के कैंप से ही चलती हैं कि उनकी पार्टी तोड़ी जा रही है। आप समझ लीजिए, जब ऐसी खबरें आएँ तो समझ लीजिए Nitish Kumar पलटने वाले हैं। तो वो पलटू राम की जो उपाधि उनको RJD ने दी है वो बिल्कुल सही है। आया राम गया राम का जो दौर था सिक्सटीज़ का, उसको मात दे दी है Nitish Kumar ने। आया राम गया राम का जो कल्चर था उसमें तो कोई एक विधायक दो विधायक इधर से उधर, उधर से इधर जाता आता था। उस समय एंटी डिफेक्शन लॉ भी नहीं लागू था, तब की बात यह है। आज एंटी डिफेक्शन लॉ भी ला, लागू है और Nitish Kumar को देश के बड़े सिद्धांतवादी नेताओं में माना जाता है। उनकी छवि देखिए, मैं बार बार कहता हूँ, परसेप्शन का अंतर देखिए Nitish Kumar और Lalu प्रसाद यादव ने। Lalu प्रसाद यादव का चारा घोटाला का मामला देख लीजिए, उसके अलावा उनकी राजनीति में, मैं शासन की बात नहीं कर रहा हूँ, राजनीति में आपको कोई ऐसा कदम नहीं मिलेगा जिसमें आपको दिखे कि उन्होंने अपने सिद्धांतों से, जो भी उनका सिद्धांत हो, उससे कोई समझौता किया हो। भारतीय जनता पार्टी के साथ कभी गए हों या अपनी सरकार बचाने के लिए या अपने को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के सामने नतमस्तक हो गए हों या शरण में चले गए हों, एक बार ज़रूर उन्होंने कोशिश कोशिश क्या की थी, BJP से संपर्क साधा था इस कोशिश में कि चारा घोटाले के जो पाँच या छः केस हैं उन सबको क्लब करके एक कर दिया जाए। इसमें सीबीआई की मदद चाहते थे, इसमें चाहते थे कि BJP उनकी मदद कर दे, BJP ने मना कर दिया।
इसके अलावा Lalu प्रसाद यादव की ओर से BJP की ओर कोई प्रस्ताव इस तरह का आया हो, ऐसा सुनने में आया नहीं, और कोई कोई समझौता BJP से किया हो ये दिखाई नहीं दिया। लेकिन Nitish Kumar ने Lalu प्रसाद यादव से भी समझौता किया और BJP से भी समझौता किया। अब BJP और, और Lalu प्रसाद यादव दोनों को ऐसा लगता है कि जैसे धोखा खाने के में बड़ा मज़ा आता हो। दोनों Nitish Kumar को साथ लेते हैं धोखा खाने के बाद और फिर इंतज़ार करते रहते हैं कि कब Nitish Kumar धोखा देंगे। Lalu प्रसाद यादव का तो समझ में आता है कि उनको Nitish Kumar के आने से सत्ता मिलती है, सत्ता तो Nitish Kumar के आने से BJP को भी मिलती है, लेकिन Lalu प्रसाद यादव सिद्धांत की राजनीति की बात नहीं करते हैं, पार्टी विद अ डिफरेंस का दावा नहीं करते हैं, BJP करती है। सवाल यह है कि BJP ने ऐसा क्यों किया। एक पिछले वीडियो में मैंने बताया था उसका कारण, तो उसके अलावा जो कारण है उसकी बात करता हूँ। उसके अलावा कारण है इस समझौते का ये है कि BJP एक संदेश देना चाहती है कि वो सिद्धांत की नहीं व्यवहारिकता की राजनीति करती है। व्यवहारिक दृष्टि से जहां उसका फायदा होगा, राजनीतिक लाभ होगा, वो फैसला लेगी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसके लिए फिर उसको अजीत पवार जैसे भ्रष्ट नेता को साथ लेना पड़े या फिर Nitish Kumar जैसे धोखा देने वाले को लेना पड़े। तो BJP हर तरह का समझौता करने को तैयार है, शर्त सिर्फ इतनी है कि उससे उसका राजनीतिक फ़ायदा होना चाहिए। तो Nitish Kumar को फिर से लेने का के दो उद्देश्य हैं। एक पिछले वीडियो में बताया था कि जो इंडिया अलायंस है उसको कमज़ोर करना, उसको ध्वस्त करना, उसकी धुरी थे एक तरह से, धुरी न कहें आप तो कहें उस, उसके जो है सर्जनहार थे Nitish Kumar. उस पूरे प्लैंक को तोड़ना था भारतीय जनता पार्टी को कि इंडिया अलायंस का अस्तित्व ही एक तरह से न रह जाए। एक तो उद्देश्य ये था। दूसरा आप समझ में आता है कि BJP कहीं ना कहीं बिहार में डरी हुई थी कि उसको एनडीए को, ख़ासतौर से एनडीए की बात कर रहा हूँ, BJP की अपनी व्यक्तिगत, मुझे नहीं लगता कि व्यक्तिगत रूप से BJP की सत्रह से कम सीटें लोकसभा चुनाव में आने वाली थी Nitish Kumar के न रहने पर भी, लेकिन एनडीए की सीटें कम होंगी ये दिखाई दे रहा था। अब सवाल ये है कि BJP क्या ने क्या समझाया होगा चिराग पासवान को, जिसने अपनी पूरी राजनीति दांव पर लगा दी Nitish Kumar का विरोध करने के लिए, जिसने Nitish Kumar का विरोध करके BJP को नंबर एक की पार्टी की जगह पर पहुंचा दिया 2020 के चुनाव में। इसके बावजूद आप चिराग पासवान की दृष्टि से सोचिए तो चिराग पासवान को क्या मिला? उनको केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली, उनकी पार्टी टूट गई, Nitish Kumar ने तोड़ी तुड़वाई और ये इंश्योर किया कि उनके चाचा को केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह मिले और वो हुआ। तो ये सब करने के बाद और पूरे विधानसभा चुनाव में घूम घूम कर ये प्रचार करने के बाद चिराग पासवान के कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हनुमान हैं, उनको क्या मिला?
राजनीतिक दृष्टि से देखें तो चिराग पासवान के हाथ खाली हैं। अब फिर उनको अपमान का घूंट पीकर उन्हीं Nitish Kumar से समझौता करना पड़ेगा, उन्हीं Nitish Kumar के लिए प्रचार करना पड़ेगा, उन्हीं की प्रशंसा करनी कर पड़ेगी, सिर्फ इसलिए कि वो BJP के साथ रहना चाहते हैं, एनडीए के साथ रहना चाहते हैं। उनके लिए भी दरवाज़ा खुला है, वो भी वो भी चाहें तो अवसरवाद की राजनीति कर सकते हैं और RJD के साथ या महागठबंधन के साथ या एनडी इंडिया अलायंस के साथ जा सकते हैं। उन, उनकी सीटों में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, लोकसभा में तो पड़ेगा, लेकिन विधानसभा में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा ऐसा लगता नहीं है, लेकिन हो सकता है पड़े, उनका जो भी कैलकुलेशन हो। लेकिन इतना तो तय है कि चाहे चिराग पासवान हो या फिर Lalu प्रसाद यादव हों, तेजस्वी यादव हों, ये मुझे सैद्धांतिक रूप से ज़्यादा कंसिस्टेंट और ज़्यादा ठीक नज़र आते हैं Nitish Kumar की तुलना में। Nitish Kumar भारतीय राजनीति का वो चेहरा है जो भारतीय राजनीति की बड़ी ख़राब तस्वीर पेश करता है कि सत्ता के लिए कोई भी समझौता कर सकते हैं और सत्ता के लिए समझौता करने के लिए निकले तो साथ देने वालों की कोई कमी नहीं है। Nitish Kumar निश्चित हैं कि जब चाहें पाला बदल सकते हैं और जिस पाला जिस पाले में जाएंगे उसी में स्वागत होगा। और परस्पर विरोधी पालों में जाते रहे हैं और दोनों जगह उनका स्वागत होता रहा है। और बेशर्मी की हद देखिए कि एक एक से निकलते हैं एक गठबंधन से, तो उस गठबंधन का की जो मुख्य पार्टी है उसके खिलाफ सब कुछ बोलते हैं, जितना बुरा हो सकता है बोलते हैं। फिर जब दूसरे गठबंधन के साथ जाते हैं तो उस पार्टी के खिलाफ बोलते हैं। यानी RJD और BJP के खिलाफ Nitish Kumar ने क्या-क्या नहीं बोला, और उनका बिहार विधानसभा का वो भाषण कौन भूलेगा। मिट्टी में मिल जाऊंगा लेकिन कभी भाजपा से समझौता नहीं करूंगा, ये बोलने के बाद दो बार समझौता कर चुके हैं। तो ये है Nitish Kumar. उन्होंने ये भविष्य के राजनेताओं के लिए सबक सिखाया है। ये सिद्धांत वगैरह की बात सब बेमानी है, फिजूल की बातें हैं। अगर राजनीति में सरवाइव करना है तो देखो सत्ता कहाँ है, सत्ता की मलाई कहाँ है। सत्ता की मलाई खाने के लिए हमेशा तैयार रहो और बहुत ही मोटी चमड़ी बना लो और बेशर्मी के साथ पाला बदलते रहो। जिसके साथ जाओ उसकी प्रशंसा करो, जिसका साथ छोड़ो उसको गाली दो, और ये बार-बार करते रहो, लेकिन इसके बावजूद आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी स्थिति में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मेरा मानना है कि बिहार के लोगों को, बिहार के मतदाताओं को सोचना चाहिए कि क्या अपने प्रदेश की छवि ऐसी ही राजनीति की बनाना चाहते हैं जहां Nitish Kumar जैसा व्यक्ति सरवाइव करता है पॉलिटिकली। Nitish Kumar का पॉलिटिकल सर्वाइवल बिहार की राजनीति के लिए एक बदनुमा दाग है।
बिहार के लोगों को सोचना चाहिए कि ऐसे व्यक्ति को राजनीति में क्यों बने रहने देना चाहिए। 2024 का लोकसभा, उसके बाद 2025 में विधानसभा चुनाव आ रहा है। मेरा मानना है कि ये Nitish Kumar, RJD या BJP की नहीं, ये बिहार के मतदाताओं की परीक्षा की घड़ी है। वो तय करें कि अपने प्रदेश की राजनीति को बदलना चाहते हैं या जिस तरह से चल रही है उसी तरह से चलने देना चाहते हैं। तो फैसला बिहार के मतदाताओं को करना है।